पोस्टपोन होते होते Chiyaan Vikram की फिल्म cobra फाइनली रिलीज हो गई है। फिल्म को बनाया है Ajay Gnanamuthu ने। AR Rahman ने फिल्म के लिए म्यूजिक दिया है। विक्रम के साथ फिल्म में Roshan Mathew और KGF fame Srinidhi Shetty जैसे एक्टर्स भी हैं। साथ ही पूर्व क्रिकेटर irfan pathan ने भी फिल्म से अपना एक्टिंग डेब्यू किया है। इतने सारे लोगों ने साथ आकर कैसी फिल्म बनाई है, आज के रिव्यू में उसी पर बात करेंगे। ओडिशा का मुख्यमंत्री, फ्रांस का मेयर, स्कॉटलैंड का प्रिंस और रूस का डिफेंस मिनिस्टर, इन सब में एक बात कॉमन थी कि इन सब की हत्या कोबरा नाम के शख्स ने की। कोबरा के पीछे छिपा है मद्दी नाम का आदमी। मद्दी मुश्किल हालात में बड़ा हुआ, लेकिन उसकी मैथ्स पर पकड़ ने कुछ हद तक जिंदगी आसान बना दी। मैथ्स के मामले में मद्दी जीनियस आदमी है, मतलब एकदम कोई उसका हाथ नहीं पकड़ सकता। मद्दी अपनी इसी नॉलेज की मदद से और साथ ही प्रोस्थेटिक की मदद से बड़े बड़े लोगों के मर्डर किए जा रहे हैं। इंडिया की इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी से लेकर इंटरपोल तक सब उसके पीछे पड़े। वो ऐसा क्यों कर रहा है, आगे पूरी फिल्म परत दर परत यही खोलना चाहती है। कुछ फिल्में होती हैं जिनका वन लाइनर सुनने में बहुत स्मार्ट लगता है। ये फिल्में भी खुद को स्मार्ट समझती हैं कि हम कुछ अद्भुत करने जा रहे हैं, कुछ नया ही बना रहे हैं, लेकिन ये फिल्में स्मार्ट होती नहीं। कोबरा ऐसी ही फिल्म का एक एग्जाम्पल है। मेकर्स के पास खर्च करने के लिए खूब पैसा था, विदेशी लोकेशंस पर जाकर शूटिंग भी की, बड़े एक्टर्स को साइन किया। फिल्म बनाने में एक्टर, लोकेशन आदि जैसी सभी चीज़ें बाद में आती हैं, सबसे पहले आती है उसकी कहानी। बस उसी स्तर पर फिल्म पिछड़ जाती है। आप लॉजिक तलाशते तलाशते परेशान हो जाएंगे, ऐसा कैसे हो सकता है, ऐसा क्यों हुआ। ये सवाल एक या दो नहीं बल्कि अनगिनत मौक़ों पर आपको परेशान करेगा। इंटरनेशनल एजेंसी जांच कर रही है और उनके ऑफिस में एक कॉलेज स्टूडेंट घुस जाती है। वो सबके सामने बता रही है कि कोबरा ने मर्डर कैसे किए होंगे। बस ये सीन है और अगले सीन से वो हर पल उस एजेंसी के साथ बिना रोक टोक घूमती है। विक्रम के किरदार मदी की ज़िंदगी को तीन हिस्सों में दिखाया गया है, एक बचपन, दूसरा जवानी और तीसरा आज का समय। तीनों की टाइमलाइन ऐसी है कि देखकर लग रहा है कि कोनो फेंक ही ले रहा है, ये आपस में मैच नहीं होती दिखती। फिल्म फर्स्ट हाफ से ही आपको थकाने लगती है। फिर आता है उसका सेकंड हाफ, जहाँ मिस्ट्री खुलनी है, किरदार की करनी के पीछे की वजह क्लियर होनी है। सेकंड हाफ फिल्म को बस धकेलता ही है, उसे इंटरेस्टिंग बनाने में कोई मदद नहीं करता। स्पॉइलर नहीं दूंगा, मतलब विस्तार से नहीं कहूँगा, बस इतना ही बताऊंगा कि सेकंड हाफ को बनाने में प्रेस्टीज और धूम 3 को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया गया। बाकी आप समझदार ही, इसका अंदाज़ा आप खुद लगा लीजिए। फिल्म में विक्रम का किरदार मदी स्किज़ोफ्रेनिया से जूझता है। फिल्म उसे सेंसिटिविटी के साथ डील करने की जगह रहस्य की तरह पेश करने में इच्छुक दिखती है। कुछ सीन्स हैं जहां मदी को हम हेलुसिनेट करते हुए देखते हैं। उन्हीं में से एक है इंटरोगेशन वाला सीन, जहां उसे पूछताछ हो गई है। विक्रम इस सीन में कमाल करते हैं, उनके हाव भाव, आवाज़ की टोन सब कंट्रोल में रहते हैं।
बस इस सीन के साथ एक मसला है, उसे देखकर आपको अनियन या कहें तो अपरिचित की याद आती है। ऐसा लगता है कि अजय विक्रम को उसी सांचे में फिट करना चाहते थे। फिल्म में Roshan Mathew का किरदार एक बड़े बिजनेस वाला बंदा है। फिल्मों में किसी सनकी या साइकोपैथ कैरेक्टर के लिए जो रगड़ा हुआ घिसा हुआ टेम्पलेट है, बस उसी में रोशन का किरदार ऋषि घूमता है। जोर जोर से हंसना, हंसते हंसते बेवजह गोलियां चला देना, अपने ही गुरुओं को मार डालना, ऋषि ये तमाम हरकतें करता है। उसका एंट्री सीन ही एक किसिंग सीन है, ये दर्शाने के लिए कि वो कितना बुरा आदमी है। srinidhi shetty ने भावना नाम का कैरेक्टर प्ले किया, जो मदी का लव इंटरेस्ट है। रोमांस के डिपार्टमेंट में भी फिल्म ताज़ा नहीं है। ये हिस्सा कम कर देते तो भी नेगेटिव पर ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। बस इस हिस्से का एक ही फ़ायदा है, श्रीनिधि को इतना स्क्रीन प्रेजेंस मिलता है जितना उन्हें KGF के दोनों पार्ट्स में भी नहीं मिला। cobra irfan pathan की पहली फिल्म थी। वो यहाँ इंटरपोल एजेंट बने हैं। फिल्म में वो ऐसे हैं कि उनकी जगह किसी को भी लिया जा सकता था, मतलब वो कुछ जोड़ नहीं पाते। कोबरा के पास स्केल था, ऑडियंस थी, नया ट्राई किया जा सकता था, नई कोशिश की जा सकती थी। उसकी जगह मेकर्स ने सेट ढगे पर चलना ज़्यादा बेहतर समझा। ऐसे में AR Rahman का म्यूज़िक भी फिल्म की कोई खास मदद नहीं कर पाता। आज के रिव्यू में इतना ही। मैं हूं यमन और कैमरा के पीछे हमारे साथी विजय। शुक्रिया।
lallantop का सबसे ठस, ठेठ और ठसकदार बेबी आ गया है लल्लन टॉप का पॉडकास्ट, जिसका नाम है बाजा, और ये बजेगा सिर्फ लल्लन टॉप ऐप पर।